जो चैप्टर है ट्वेल्थ क्लास के लिए है, जिस अगली कविता है विद्यापति की, जिनका जन्म जो है थर्टीन एटी में माना जाता है सन, और मृत्यु जो है फोर्टी सिक्सटी में मानी जाती है। इनका जन्म कहा जाता है कि मधुबनी बिहार के बिस्पी गाँव में, बिहार में एक जो है छोटी से जो है बिस्पी गाँव है, वहाँ पे मधुबनी में जो है वहाँ पे हुआ था। और इनका परिवार बहुत अच्छा था, विद्या और ज्ञान के लिए बहुत प्रसिद्ध था, मतलब कि यहाँ पे एजुकेशन या नॉलेज के लिए जो है कभी रोका नहीं जाता था। इनकी तस्वीर आप साथ में देख सकते हैं। इनके जन्मकाल की प्रमाणिक सूचना उपलब्ध नहीं है, मतलब एक अनुमान लगाया जाता है, प्रमाणिक सूचना प्रॉपर कहीं प्रमाण किसी पद में किसी जो है बुक में लिखा नहीं हुआ है कि इनका जन्म कब और कहाँ हुआ था। अगर मैं बात करूँ कि इनका रचना काल, मतलब इन्होंने कौन कौन सी कविताएँ कब लिखी हैं, कविताओं में जो है रचना काल दे रखा है, आश्रयदाता के राज्य काल, रचना काल और आश्रयदाता के उसमें जो है आश्रय इन्होंने इनको जिन जिन राजाओं ने दिया था, जिन जिन राजाओं के साथ इन्हों रहकर इन्होंने कविताओं की रचना की है। पहले क्या होता था उस समय पे कि राजा अपने यहाँ राजकवि रखते थे, तो ये जिस जिस राजा के साथ रह के जो उनके राज्य में कविताएँ करते थे, उनका मनोरंजन करते थे, उन राजाओं के समय के अनुसार इनके जन्म और मृत्यु का अनुमान लगाया जाता है। ठीक है, कि किस राजा के बाद कौन सा राजा आया, उससे पहले ये किसके उस पे पास थे, और अंत में जो है कौन से राजा के बारे में इन्होंने लिखा है, तो उसके बाद इनकी मृत्यु का अनुमान लगाया जाता है कि वो राजा कब तक रहा होगा। ठीक है, इसी के अनुधार पे इनका जन्म और मृत्यु वर्ष का जो है अनुमान लगाया जाता है, हम गेस करते हैं। विद्यापति मिथिला नरेश राजा शिव सिंह के जो है अभिन्न मित्र थे, उनके राजकवि भी थे और सलाहकार भी थे। ठीक है, ये शिव सिंह के ऊपर जो है इन्होंने कई कविताएँ भी लिखी है, जो बुक्स लिखी है इनफैक्ट पूरी, वो आपको देखने को मिलेगी आगे। विद्यापति बचपन से ही कहा जाता है कि कुशाग्र बहुत तेज बुद्धि के थे, तर्कशील थे, लॉजिकल जो है बातें करते थे। साहित्य, संस्कृति, संगीत, ज्योतिष, इतिहास, दर्शन, न्याय, भूगोल सबके पंडित थे ये, हर चीज़ की जानकारी इन्हें अच्छी थी। आजकल वैसे देखने को कम ही मिलता है। उन्होंने संस्कृत, अवहट्ट जिसे अपभ्रंश कहा जाता है, मैथिली तीनों भाषाओं में रचना की है। एक दो भाषाओं में नहीं बल्कि संस्कृत, अवहट्ट जिसे अपभ्रंश कहते हैं और मैथिली, तीनों भाषाओं में इनकी रचनाएं देखने को मिलती है। इन्होंने कविताएं लिखी हैं इसमें। ठीक है, इसके अतिरिक्त उन्हें और कई भाषाओं और उपभाषाओं का भी ज्ञान था। क्लियर, मतलब कि तीन भाषाओं पे तो इनकी पकड़ बेजोड़ है, और मैथिली के तो ये जो है एक तरीके से कहते हैं ना मैथिल कोकिल कहा जाता है। मैथिली में तो इनका कोई जवाब ही नहीं है, कोई हाथ ही नहीं पकड़ सकता, इतनी अच्छी इन्होंने मैथिली भाषा में जो है कविताएं लिखी है। इनफैक्ट जो पद आपकी जो है सिलेबस में है वो भी मैथिली भाषा में ही है। ठीक है, इसके साथ वे आदिकाल और भक्तिकाल के संधि कवि कहे जाते हैं। संधि कवि मतलब कि आदिकाल समाप्त होने वाला था और भक्तिकाल शुरू होने वाला था, तो उसका जो बीच का जो टाइम पीरियड था कि अभी ख़त्म नहीं हुआ और ना ही अभी भक्तिकाल शुरू हुआ है, तो जो ब्रिज बनता है दोनों के बीच में, उस ब्रिज के कवि कौन है? वो है हमारे मैथिली, सॉरी विद्यापति, ठीक है, जिसे मैथिल कोकिल भी कहा जाता है। उनकी ये जो रचनाएँ हैं, कीर्तिलता, कीर्ति पताका, ये बहुत जो है दरबारी संस्कृति और अपभ्रंश काव्य परंपरा का प्रभाव ही रही हैं। दरबार की जो है संस्कृति इसमें दिखाते हैं और अपभ्रंश जो है भाषा में इन्होंने ये रचनाएँ लिखी हैं। उनकी पदावली गीतों में भक्ति और श्रृंगार की गुंज, या तो भक्ति जो है ज़्यादातर सुनाई देती है, श्रृंगार रस की कविताएँ ज़्यादातर। श्रृंगार रस में क्या होता है, संयोग और वियोग, या तो जो है नायक नायिका जो है संयोग में होते हैं, एक दूसरे से मिले हुए होते हैं, या वियोग की स्थिति होती है जहाँ पे वो एक दूसरे से बिछड़ जाते हैं, अलग हो जाते हैं और फिर जो है उनको तड़पना पड़ता है, दुखी रहना पड़ता है, है ना। विद्यापति की पदावली ही उनके यश का मुख्य आधार है। उनकी जो पदावलियाँ हैं, पद हैं, वही उनकी जो प्रसिद्धि है उसका सबसे ज़्यादा आधार है। जैसे तुलसीदास किसके लिए प्रसिद्ध है? रामचरितमानस के लिए। वैसे विद्यापति अपने पदावली के लिए फेमस है, ठीक है। वे साहित्य के मध्यकाल के पहले ऐसे कवि हैं जिनकी पदावली में जनभाषा संस्कृति, जन संस्कृति की अभिव्यक्ति हुई है। जनभाषा मतलब आम लोगों की बोलचाल की भाषा, उनकी संस्कृति को जो है इन्होंने अपनी भाषा, अपनी कविताओं में या पदावली में जो है व्यक्त किया है। मिथिला क्षेत्र के लोक व्यवहार, सांस्कृतिक अनुष्ठान के पद में बहुत जो है रचे बसे हैं। ऐसा लगता है कि दोनों को एक दूसरे से अलग किया ही नहीं जा सकता है, ऐसे घुल मिल गए हैं। इनके पदों की पंक्तियाँ अब वहाँ के मुहावरे बन गई है। इतनी फेमस है लोगों की जुबान पे जो है हमेशा छाई रहती है कि लोग जो है उनकी पदावलियाँ या उनके पदों में यूज़ किए गए शब्दों को जो है मुहावरों की तरह आम बोलचाल में यूज़ करते हैं। जैसे कबीर के कुछ पद या दोहे जो है हम आम बोलचाल में यूज़ कर देते हैं ना एग्जाम्पल देने के लिए कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ बबूल, ये इस तरह की चीज़ें विद्यापति की पदावली आप जो मिथिला क्षेत्र है वहाँ के लोगों के मुँह से आराम से सुन सकते हैं। बहुत कहते हैं ना कि लोगों का डेली रूटीन में ये चीज़ें शामिल है। पद लालित्य, मानवीय प्रेम, व्यवहारिक जीवन के विविध रंग इन पदों में जो है सबसे ज़्यादा आकर्षित करते हैं कि लालित्य प्रेम से भरा हुआ होता है, व्यवहारिक जीवन के बारे में बताते हैं और इसीलिए इनके पद ज़्यादातर लोगों को आकर्षित, अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ। राधा कृष्ण के प्रेम के माध्यम से इन्होंने लौकिक प्रेम की अभिव्यक्ति की है, चित्रण किया है। स्तुति पदों, राधा कृष्ण को एग्जाम्पल लेके इन्होंने हमारे जो आजकल के जो प्रेम है उसको जो है हमारे सामने प्रस्तुत किया है विद्यापति ने, ठीक है। इसके साथ साथ राधा कृष्ण के प्रेम को इन्होंने लौकिक रूप में दिखाया है कि आम जो अगर मैं राधा कृष्ण को एग्जाम्पल के रूप में जो आम दरबारी प्रेम है या फिर जो आम जीवन का प्रेम है, पनघट का प्रेम है, जहाँ पे जो है प्रेमी एक दूसरे से मिलने आते हैं, उसके फॉर्म में इन्होंने दिखाया है। स्तुति पदों को मतलब भगवान के देवी देवताओं के जो है स्तुतियाँ की है, उन्होंने आराधना की है, उसकी जो है पद देखने को मिलते हैं। प्रकृति संबंधी पद इनको देखने को मिलते हैं, प्रकृति के जो है वर्णन किया है। प्रतिभा कल्पनाशीलता इनकी बहुत अच्छा रही है। उनके पदों में प्रेम और सौंदर्य की अनुभूति जैसे निश्चल और प्रगाढ़ अभिव्यक्ति, बहुत जो है कहते हैं ना गहराई से इन्होंने प्रेम का जो है सुंदरता का जो है वर्णन किया है। ऐसा लगता था जैसे इन्होंने खुद अपने आंखों के सामने ये चीज़ें देखी हों। और ये बहुत दूसरे कवियों में दुर्लभ ही देखने को मिलता है, दूसरे कोई कवि इतनी अच्छे से जो है इसका वर्णन करने में सफल नहीं हुए हैं, ठीक है। उनकी प्रमुख कृतियाँ अगर मैं बात करूँ तो कीर्तिलता का, कीर्तिलता, कीर्ति पताका, पुरुष परीक्षा, भू परिक्रमा, लिखनावली और पदावली, जिसके लिए तो ये सबसे ज़्यादा फ़ेमस रहे ही हैं, ठीक है। इसके साथ हम आते हैं कि हमारे सिलेबस में तीन पद हैं इनके। इस पाठ्य पुस्तक में विद्यापति के तीन पद गाए गए हैं। सबसे पहले पद की बात अगर मैं करूँ तो पहले पद में क्या है, विरहिणी के हृदय के उद्गार, उसका जो दुख है, तकलीफ है, उसको प्रकट किया गया है। वो अत्यंत दुखी है, कातर है, एकदम से जो कहते हैं ना कि दिल को चीर देने वाला जो है उसका दुख है। उसका हृदय प्रियतम द्वारा हर लिया गया है, मतलब उसका जो प्रेमी है वो हर लिया उसने इस हृदय को, उसके हृदय को चुरा लिया है, हरण कर लिया है। हरण करते हैं ना सीता हरण, तो यहाँ पे किसका हरण हुआ है, हृदय हरण हुआ है, उसका दिल जो है वो चुरा लिया उसने। प्रियतम गोकुल छोड़कर मथुरा जा बसा है, है ना। अब यहाँ पे आप प्रियतम के रूप में किसको इमेजिन कर सकते हो, कृष्ण को इमेजिन कर सकते हो कि कृष्ण ने क्या किया है, गोपियों का हृदय तो ले लिया है और गोकुल छोड़ के चले गए हैं मथुरा, ठीक है, मधुपुर जा बसे हैं, ठीक है। कवि उनके कीर् कार्तिक मास में आने की संभावना प्रकट करता है। जब जो है उनकी जो एक तरीके से विरहणी है, जो दुखी है नायिका, जब वो कहती है कि वो ना जाने कब आएँगे, तो कवि क्या कहता है, हो सकता है वो कार्तिक मास में आए। और यहाँ पे कवि विद्यापति हैं, विद्यापति कहते हैं कि कार्तिक मास में आने की उनकी संभावना हम मुझे दिख रही है। अब इसके पद पे चलते हैं। के पतिया लाए जात जो रे मोरा प्रियतम पास। अब यहाँ पे नायिका क्या कहती है, विरहणी राधा हो गई, अपनी सखी से क्या कहती है, सखी ऐसा कौन है, के पतिया लय जात, कौन मेरी चिट्ठी, पतिया मतलब चिट्ठी जो है, पत्र जो है, ले जात लेके जाएगा मोरा प्रियतम पास, प्रियतम उसके प्रियतम उसके कृष्ण के पास जो है कौन उसकी चिट्ठी लेकर जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं। एक सरी भवन पिया, एक सरी भवन, एक सरी मतलब कि वो पूरे भवन में क्या है, अकेली है, ठीक है। एक सरी भवन पिया बिन रे मोहू रहलो न जाए, ये पूरा भवन में मैं अकेली हो गई हूँ, एक सरी हो गई हूँ, और किसके बिना, पिया बन बिनो, पिया बिनो, पिया के बिना, प्रियतम के बिना मोह रहलो न जाए, मुझसे तो रहा भी नहीं जाता है यहाँ पर, अकेले कैसे रहेगी, इतना बड़ा वो है, ठीक है। इसके साथ जो है एक सेकंड, एक लाइन यहाँ पे मिस हो गई है। के पतिया ले जात रे मोरा प्रियतम पास, मतलब क्या पतिया चिट्ठी जो है कौन लेकर जाएगा मेरा, है ना, प्रियतम के पास, मतलब कि कृष्ण के पास जो है। यहाँ पे अगर राधा जो है नायिका है तो प्रियतम कौन है, कृष्ण है, ठीक है। हे नहीं सहे असह दुख रे, मेरा जो हिय है, मेरा जो दिल है, वो ये असह्य दुख, मतलब उसके ये जो दुख है, ये जो तकलीफ है, वो सहने लायक नहीं है, ये असह्य दुख जो है। भले सावन मास, और एक तो कौन सा मास आ गया, सावन का महीना आ गया। सावन का महीना कौन सा होता है, झूम के आया सावन, बारिश होती है, ठीक है। तो ये जो सावन का महीना है, इसमें तो मुझसे और नहीं बर्दाश्त होता ये तकलीफ़, मेरे प्रियतम से जुदाई मुझे और बर्दाश्त नहीं होती है, क्योंकि इस मौसम में तो मुझे चाहिए कि मेरा प्रियतम मेरे पास हो और उसके साथ मैं हँसी ठिठोली करूँ इस मौसम में, है ना। और इसी मौसम में उसका प्रियतम उससे दूर चला गया है। अब अगली एक सरे भवन पिया बिन, इसी की लाइन मैंने बताई थी, एक सरी भवन, पूरे भवन में मैं एक सरी हूँ, अकेली हो गई हूँ, है ना।
किसके बिना? पिया बिन, प्रियतम के बिना मैं एक सरी हो गई हूँ। रे मोहला रहलो न जाए, पर मुझसे तो यहाँ रहता भी नहीं बनता है, एकाकी मैं इस महल में कैसे क्या करूँगी, है ना। सखी अनकर दुख दारुण रे जग के पति आए। अब यहाँ पे क्या कहती है, यहाँ पे श्री कृष्ण को कहती है कि मेरे एक तरीके से उसका जो दुख है, उसकी जो तकलीफ है, ऐसा कौन है। सखी अनकर, अनकर मतलब क्या है, अन्य, दूसरा, जिसके हाथों वो चिट्ठी भिजवा रही है। सखी अनकर दूसरा दुख दारुण, ये इतना बड़ा दुख है, दारुण मतलब बहुत बड़ा, एकदम से मुझे कठोर दुख है जो मुझे जो है खाए जा रहा है। रे जग के पति आए, अब मैं जो कौन विश्वास करेगा इस जग में ऐसा है जो मेरे इस कठोर दुख को विश्वास करे और मेरा चिट्ठी लेकर किसके पास जाए, मेरे प्रियतम तक जाए। मोर मन हरि रहे, हरि हर लय, हरि का यहाँ क्या मतलब है, कृष्ण, ठीक है। मोर मन मतलब मेरा मन, हरि कृष्ण हर लय लेकर चले गए। गेल रे, गेल रे मतलब चले गए, अपनो मन गेल और अपना भी मन अपने साथ लेके चले गए। अब उन्हें मेरी याद क्यों आएगी, जब उनका भी मन उनके पास है, मेरा भी मन उनके पास है, अब वापस आने की तो उनकी कोई गुंजाइश ही नहीं है, है ना। देखिए कितने अच्छे से बताया गया यहाँ पे। मोर मन मेरा मन, हरि हर, हरि कृष्ण ले हर के लय गेल रे, अपने साथ लेके चले गए। अपना मन गेल और अपना भी मन लेके चले गए, मतलब मेरी तरफ तो ध्यान देने का सवाल ही नहीं उठता। वो क्यों गोकुल छोड़ के मथुरा आएंगे, है ना। गो, सॉरी, गोकुल छोड़ के तो मथुरा जा बसे, मथुरा छोड़ के गोकुल मेरे पास वापस क्यों आएंगे वो। गोकुल तेज मधुपुर बस, अब वो गोकुल तेज, तेज मतलब तज कर, छोड़ कर, कहाँ बसे, मधुपुर, मथुरा जाके जो है बस गए हैं। रेकन अपजस लेल, और कितना अपजस, कितना जो है अपयस लिया है उन्होंने, कितनी बेइज्जती ली है, कितना लोगों ने भला बुरा उन्हें कहा है, सिर्फ इसीलिए क्यों, क्योंकि गोकुल छोड़ के वहाँ चले गए। गोकुल को तो एकदम बिसरा दिया उन्होंने, वो चले गए और फिर गोकुल को तो मुड़ के नहीं देखा उन्होंने, है ना। विद्यापति कवि, अब विद्यापति कवि क्या कहते हैं, गायल रे धन जरूर मन आस, गया तो है लेकिन तू अपने मन में एक आस रख, ठीक है, और वो आस किसकी रख, आओ तो तोर मन भावन, आएगा तेरे मन को भाने वाला। रे ए, रे यही कार्तिक मास, इसी कार्तिक मास में आएगा वो। कब आएगा वो, इसी कार्तिक मास में आएगा। और कौन कहता है, विद्यापति कवि ये कहते हैं। क्लियर हो गया इसका मीनिंग। अब आगे चलते हैं दूसरा पद। अब एक बार मैं जो है रफली आपको बता देती हूँ यहाँ पे क्या है कि बेसिकली जो है विरहिणी राधा जो है अपनी सखी से कहती है कि मेरी चिट्ठी कौन लेकर जो है मेरे प्रियतम के पास जाएगा। अब तो जो है सावन का महीना आ गया है, मेरा दुख जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है, इस पूरे महल में अकेले मुझसे रहा भी नहीं जाता है, मेरा दुख इतना कठोर है कि कौन इस जग में मेरे ऊपर विश्वास करेगा, है ना। और श्री कृष्ण कितने चालाक है, मेरा मन तो अपने साथ लेके गए हैं और अपना मन भी अपने साथ लेके गए हैं। गोकुल तज के छोड़ के मधुपुर जाके बस गए हैं और अपजस अपयस लिया है उन्होंने इतना सारा, लोग कितना भला बुरा उन्हें कहते हैं। और विद्यापति क्या समझाते हैं नायिका को कि धैर्य रख, धीरज रख, आस रख कि तेरा प्रियतम, तेरा मन भावन आएगा कार्तिक मास में। क्लियर? अब दूसरा चलते हैं, दूसरे पद में उन्होंने बेसिकली क्या कहा है, दूसरे पद में प्रियतमा सखी से कहती है कि मैं जन्म जन्मांतर से अपने प्रियतम का रूप ही देखती रही हूँ, परंतु अभी तक मेरे नेत्र संतुष्ट नहीं हुए, सेटिस्फाई नहीं हुए हैं। इतना उनको देखा है लेकिन मेरे नेत्रों को संतुष्टि नहीं मिली है, अभी भी उनको कंटिन्यू देखना चाहते हैं। उनके मधुर बोल कानों में गूंजते रहते हैं, उनके बातों को सुनते सुनते तो युग हो गए हैं, लेकिन अभी भी मेरा दिल क्या चाहता है कि मेरा प्रियतम जो है मुझसे बात करता ही रहे, उसकी बातें ख़त्म ना हो, उसकी बातों से मैं उबी नहीं हूँ, अभी अभी सेटिस्फेक्शन नहीं मिला है मुझे, संतुष्ट नहीं हूँ मैं। ठीक है, इसके आगे चलते हैं, अब पद पे आते हैं। सखी है कि पूछस अनुभव मोय, अब वो कहती है हे सखी तू मुझसे मेरा अनुभव, मेरा मिलन सुख, मेरे प्रियतम से जो मैंने जो है टाइम बिताया, उसके साथ जो है प्रेम अनुभव लिया है, तो वो क्या पूछती है मुझसे। से प्रीति अनुराग बखानी तिल तिल नूतन जाए। से प्रीति, इसका मतलब क्या है, चलो आगे करते हैं कि से प्रीति, प्रीति का मतलब क्या है, यहाँ पे जो प्रियतम है, जो मेरा प्यार है, अनुराग बखाने, वो प्रेम का रूपी जो वर्णन था, जो हम दोनों ने एक दूसरे के साथ बिताया था, प्रेम जो है बखान का, प्रेम का बखान, बखानी है मतलब बखान, उसका वर्णन मैं कैसे करूँ, तिल तिल नूतन होए, हर एक पल, हर एक तिल, हर एक पल जो है वो नूतन नया होता जाता है, तो मैं कैसे उसका वर्णन कर सकती हूँ जो हर एक पल बदलता जा रहा है। जन्म आबादी हम रूप निहारल, मतलब जन्मों से बिना आबादी बिना रुकावट के एक टक से, टकटकी लगा के जो होता है ना कंटिन्यू देखना, जन्म आबादी बिना किसी बाधा के जन्मों से हम रूप निहारल, मैं उसका रूप निहारती जा रही हूँ, उसको देखती जा रही हूँ। नयन न तिरपित भेल, लेकिन मेरे नयन जो है, मेरे नेत्र जो है अभी तक तिरपत मतलब तृप्ति नहीं मिली है उन्हें। क्या नहीं है मिली है, तृप्ति नहीं मिली है, सेटिस्फेक्शन संतुष्टि अभी तक नहीं मिली है मेरे नेत्रों को। सेहु मधुर बोल, उसके जो मधुर बोल है वो मैं सुनती जा रही हूँ। श्रवण सुन श्रुति पथ परस न गेल, मैं उसके मधुर बोलों को जो है सदैव जो है कानों से सुनती जा रही हूँ, किंतु फिर भी लगता क्या है मैंने उससे कभी कुछ सुना ही नहीं है। ऐसा लगता है कि अभी तक तो बातें ख़त्म ही नहीं हुई है, अभी तो शुरुआत ही नहीं हुई है। ठीक है, कत मधु जामिन रभस गमाइलो, अब वो क्या कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि उसकी जो मादकता है, कत मधु जामिन रभस गमाइलो ना बूझल कैसी केल, यहाँ पे है कि जितना भी जो है रभस काम क्रीड़ा मैंने उसके साथ की है, जितना भी जो है मैंने मीठे पल उसके साथ बिताए हैं, गमाइलो गवाए हैं, जो भी पल मैंने उसके साथ गमा दिए हैं, क्रीड़ा करने में जो है एक तरीके से समय व्यतीत कर दिया उसके साथ, वो कहते हैं ना हमारी भाषा में क्वालिटी टाइम स्पेंड किया है मैंने उसके साथ, अच्छा उस टाइम को जो है अच्छे से जो है बिताया है मैंने उसके साथ, उसके साथ जो है गवाया है, ना बूझल कैसन के, लेकिन फिर भी अभी तक मुझे ऐसा नहीं लगता है कि प्रेम क्या है, प्रेम के पल क्या होते हैं, रति क्रीड़ा क्या होती है, मुझे अभी तक पता चली है।
इतना टाइम मैंने उसके साथ बिता दिया है रहने में, उसके साथ जो है क्रीड़ा की है मैंने, प्रेम के जो है पल भी जिए हैं, व्यतीत किए हैं, लेकिन फिर भी अभी तक मुझे रति क्रीड़ा क्या नहीं पता चली उसे, रति क्रीड़ा, रति में, प्रेम में जो हम समय एक दूसरे के साथ अनुभव करते हैं, वो अभी तक मुझे पता ही नहीं चला क्या होता है। लाख लाख जुग हिये, अब यहाँ पे क्या कह रही है वो, यहाँ पे वो कह रही है, इसका मतलब है आगे कि लाख लाख जुग हिये हिये राखल, मतलब लाखों से युग जो है, युग मतलब लाखों युग जो है, हिये हिये राखे, हिये मतलब हृदय, ठीक है, दिल उसके दिल के पास रखा रखा है मैंने, उस अपना दिल उसके दिल पे रखा है। तयो हिये जरन न गेल, तब भी मेरे हृदय की जो जलन है वो ख़त्म नहीं हुई है, उसको शीतलता नहीं मिली है, मेरे हृदय की जो प्यास थी उससे मिलने की वो अभी तक वैसी की वैसी रही है, ठीक है। कत विदग्ध जन रस अनुमोदय अनुभव काहे न पेख, इसका मतलब क्या है कि वो कहती है कि समझ नहीं आ रहा है कि कत विदग्ध जन रस अनुमोदय, कि मेरे जो अंदर की जो एक तरीके से कहते हैं ना जुड़ने की, अनुमोदय उससे जुड़ने की जो है, उससे रस उपभोग करने की, रस अनुमोदय रस का उपभोग करने की, उससे जो है जुड़ने की जो एक कहते हैं ना तड़प थी, मेरे प्रियतम से जुड़ने की जो तड़प थी, उससे रस उपभोग करने की तड़प थी, उससे प्रेम रूपी रस लेने की जो तड़प थी, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुई है। विद्यापति कहे प्राण जुड़ते लाखों न मिलन एक, विद्यापति कहते हैं कि मेरा जो प्रेम है उससे जो जुड़ा हुआ है वो कभी भी जो है ख़त्म नहीं हो, होता है। लाखों व्यक्तियों में जो है ऐसा नहीं होता है कि ख़त्म हो जाए। क्यों? क्योंकि प्रेम सदा क्या होता है, नूतन होता रहता है, नया होता रहता है। और जो चीज़ हर एक पल बदल रही है वो उसका वर्णन करना आसान है। जो चीज़ कंटिन्यू सिमिलर रहती है उसका वर्णन करना तो आसान है, लेकिन जो हर पल बदल रही है उसका वर्णन करना तो कितना मुश्किल है, है ना। अब चलिए तीसरे पद की बात करते हैं। तीसरे पद में कवि ने विरहणी प्रियतमा का दुख भरा चित्रण प्रस्तुत किया है। जो विरहणी है, जो नायिका है, जो दुखी है, उसका वर्णन कर रही है कि दुख के कारण नायिका के नेत्रों से अश्रुधारा बही चली जा रही है। उसके नेत्र इतने जो है आंसू बह रहे हैं कि उसकी आंखें ही खुल नहीं रही है। वो सण सण जो है दुबली होती जा रही है, क्षीण होती जा रही है, उसका अस्तित्व खत्म होता जा रहा है। अब नेक्स्ट है कुसुमत कानन हेरि कमल मुख। इसमें क्या मतलब है? कुसुमत प्रफुल्लित है ना, प्रफुल्लित क्या मतलब है? प्रफुल्लित, ठीक है। प्रफुल्लित कानन वन, ऐसा वन जो है बिल्कुल जो विकसित हो चुका है, जो हरा भरा है, है ना। हेर कमल मुख, हेर मतलब अपना जो उसको देख कर, कमल मुख, कमल मुख कौन है? कमल रूपी मुख किसका है? राधा का है। राधा की जगह आप नायिका भी कर सकते हैं, जो आपकी लैंग्वेज में कहते हैं ना हीरो हीरोइन, नायिका क्या है इसमें? हीरोइन है, ठीक है। कुसुमत कानन हेर कमल मुख मतलब सुंदर सा जो बगीचा है, वो जो वन है वो खिला हुआ है। हेर कमल मुख देखकर कमल मुख राधा जो है क्या करती है? मूंदी रही दू नयन, वो अपनी आंखें मूंद लेती है, उसे बिल्कुल पसंद नहीं आता वो वन। क्यों?
कोकिल कलरव मतलब जो कोयल है वो कूकती है ना, मधुकर धुन सुन, जो भौरे हैं वो बहुत मधुर जो है झनकार करते हैं जब वसंत का सीजन आ जाता है। मधुकर धुन सुन मतलब उनकी जो आवाज़ है सुनकर, कर दे झापे कान, वो अपने कानों को जो है अपने हाथों से बंद कर लेती है। कौन? राधा। ठीक है, क्यों? माधव सुन सुन वचन हमार। अब यहाँ पे कहते हैं, हे कृष्ण जरा मेरी बात तो सुनो, सुन सुन वचन हमार, वचन हमारा का मतलब क्या, हमारी बात तो सुनो। त, तू गुण सुंदर ओत भेल दूबर, इसका मतलब क्या है, तुम्हारे गुणों व प्रेम के स्मरण से तू गुण सुंदर होत भेल दूबर, मतलब तेरे गुणों के जो सुंदरता थी, तेरा जो प्रेम था उसको याद कर करके, गुण गुण प्रेम तुम्हारा, तेरे प्यार को याद कर करके, भेल दूबर मतलब जो राधा है वो दुबली होती जा रही है, कमजोर होती जा रही है। धरती धरी धन कत बोरी बछाई, पुनः तव उठे न पारा। अगर उसकी दुर्बलता का हाल क्या है, धरती धर धन कत बेर बछई, कि पृथ्वी को पकड़ कर वो कठिनाई से बैठती है, मतलब वो सीधे सीधे बैठ भी नहीं पा रही है। पृथ्वी को मतलब धरती पे जब बैठने की कोशिश करती है तो पहले धरती को पकड़ के उस पर बैठने की कोशिश करती है, पुनः तय उठे ही ना पाए, और एक बार बैठ जाती है तो दोबारा उठने की चेष्टा वो नहीं कर पाती, इतनी कमज़ोर हो गई है कि एक बार धरती पे बैठ गई तो दोबारा उठना उसका मुश्किल हो जाता है। अब आगे बढ़ते हैं। कातर डिठ कर चौदस हेरी हेरी नयन गरे जल धारा। अब इसका मतलब क्या है, उसकी जो है एक दैन्य जो एक तरीके से दृष्टि है, दैन्यपूर्ण कातर दृष्टि से चारों ओर वो खोजती है। किसको? कृष्ण को खोजती है। कातर डिठ मतलब कि उसकी जो एक तरीके से नेत्र है उसकी कातरता वो उसकी तेजी से जो है चारों तरफ चौदह से हेरी हेरी चारों तरफ हेरती है, खोजती है। किसको? जो है कृष्ण को। नयन गरे जल धारा, और न, जब वो नहीं पाती है तो उसके नयनों से क्या बसने लगता है, अश्रुओं की धारा, आंसुओं की धारा जो है बहने लगती है। ऐसा लगता है एक नदी बह रही है उसकी आंखों से। तोहर बिरह दिन छन छन तन छुट चौदस चांद समाना। तोहर विरह मतलब तेरे से दूर होकर, कृष्ण से तुम, कृष्ण तुम्हारे विरह में राधा जो है तुमसे दूर होकर, छन छन दन छन, हर एक क्षण हर एक पल जो है उसका जो शरीर है वो जो है छिन्न होता जा रहा है, कमजोर होता जा रहा है। कैसे कमजोर होता है? चौदह से चांद समान, जैसे जो है कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी में, कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी में जो है चांद जो है घटता जाता है, है ना, कम होता जाता है, कम होता जाता है, कंटिन्यू जो है, और एट लास्ट एक जो है पतला सा रेखा बन के रह जाता है। तो ठीक उसी प्रकार से जो राधा है वो धीरे धीरे जो है क्या होती जाती है, कमज़ोर होती जाती है। भले ही विद्यापति सब सिर सब शिव सिंह नरपति लाखिम दो ही रमान। इसमें क्या है, कवि विद्यापति कवि विद्यापति कहते हैं कि लखिमा देवी के पति राजा शिव सिंह भी इस रहस्यमय को भली प्रकार जानते हैं कि वे लखिमा देवी के साथ रमण करते हैं। वो भी जानते हैं कि जो शिव सिंह जानते हैं कि अगर वो अपनी पत्नी लखिमा देवी को जो है, लखिमा देवी, ठीक है, उनकी पत्नी थी शिव सिंह की, इनके मित्र थे शिव सिंह, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि जब शिव सिंह भी ये बात जानते हैं कि अगर वो अपनी पत्नी लखिमा देवी को छोड़ के चले जाएँगे तो उनकी पत्नी का भी हाल यही हो जाएगा, वो भी वियोग में ऐसे ही दुबली पतली हो जाएँगी। क्लियर हो गया? अब आगे चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर पे। प्रियतमा के दुख के क्या कारण है? प्रियतमा के दुख के जो है कई कारण है। सबसे पहला कारण क्या है इसमें? सबसे पहला है कि सावन मास आ चुका है, सावन का महीना आ चुका है और उसका जो प्रियतम है वो उससे दूर है। वर्षा ऋतु में भी विरह की पीड़ा क्या है, बहुत असहनीय हो जाती है। दूसरा कारण क्या है कि प्रियतमा के पास उसका प्रियतम नहीं है, उसकी जो है प्रेमी नहीं है, ठीक है, और सावन के महीने में भी वो पूरे महल में क्या है, अकेली है। तीसरी है वर्षा ऋतु में ये पीड़ा जो है और ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है, और ज़्यादा उद्दीप्त हो जाती है, सीधी सी बात है। चौथी चीज़ क्या है कि उसका जो प्रियतम है उसका मन हर कर ले गया है अपने साथ, ठीक है, और अपना भी मन साथ ले गया है, तो उसके प्रियतम के आने की कोई उम्मीद ही नहीं है। प्रियतम अपनी प्रियतमा का मतलब जो एक तरीके से जो नायक है वो अपनी जो नायिका है उसकी उपेक्षा कर रहा है, उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा है, उसका मन जो है उसकी तरफ नहीं लग रहा है। कवि जो है क्या कहता है, कवि नयन तिरपत भेल के माध्यम से विरहिणी नायिका की किस दिशा को व्यक्त करता है? नयन तिरपत भेल के माध्यम से विरहिणी की यह दशा बताता है कि प्रियतम के रूप को निहारती ही रहती है और अभी तक उसको क्या नहीं मिली है, तृप्ति, ठीक है, तृप्ति नहीं मिली है, उसकी तृप्ति की अनुभूति नहीं हो रही है। इसका कारण यह है कि हर एक पल जो है उसका जो रूप है वो परिवर्तित होता जाता है, उसकी सुंदरता बढ़ती ही जाती है। प्रेम के रूप में क्या नहीं है, स्थिरता नहीं है, स्टेबल नहीं है, वो हमेशा बदलता ही रहता है और इसीलिए वो अपने अनुभव को जो है व्यक्त करने में जो है क्या नहीं होती, असमर्थ रहती है, अनसक्सेसफुल हो जाती है, वो अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर नहीं कर पाती है, ठीक है। और संयोग काल में भी वो क्या है, अतृप्त है, संयोग काल में भी वो सेटिस्फाई नहीं है अपने प्रियतम से, उसे जो है पूर्णता नहीं मिल रही है, संपूर्णता नहीं मिल रही है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नायिका के प्राण तृप्त ना होने के कारण अपने शब्दों में लिखिए। सबसे पहला है कि उसकी अनुभव नहीं मिलता, इसका कारण है कि प्रेम और अनुराग क्षण प्रतिक्षण क्या हो जाता है, नवीन हो जाता है, नया रूप ले लेता है, ठीक है। उसका ना तो वर्णन किया जा सकता है, ना ही उससे क्या मिल सकती है, पूर्ण तृप्ति का अनुभव किया जा सकता है। प्रियतम के रूप और वाणी से जो है चिर नवीनता हमेशा से, मतलब युगों से अगर नायिका उसके साथ है तो युगों से जो है वो अतृप्त बनी हुई है, क्योंकि उसमें नयापन आता जा रहा है। नायिका के मन में जो मिलन की जो एक कहते हैं ना उत्कंठा बनी हुई है, एक तरीके से बेचैनी बनी हुई है कि कब वो मिलेगी, उसके हृदय की प्यास अभी तक वैसी की वैसी है जैसे मिलने से पहली थी, ठीक है, उसकी हृदय की प्यास अभी बुझी नहीं है।
नेक्स्ट है कि सेह प्रीति अनुराग बखानी तिल तिल नूतन होए। इसमें क्या बताते हैं? इसमें नायिका की सखी से जो है वो कह, क्या कहती है? नायिका की सखी कहती है कि तुम मुझे अपनी प्रेमानुभूति, तुम्हारे प्रेम की जो अनुभूति है वो मुझे बताओ कि कैसी है। तो नायिका इस पे जवाब देती है कि अनुभव का वर्णन करने में मैं असमर्थ हूँ, मैं इसका अनुभव का वर्णन कर ही नहीं सकती हूँ, क्योंकि जो प्रेम है, जो अनुराग है, वो हर एक पल नया होता जाता है, नवीन होती चीज़ों में स्थिरता नहीं रहती है, स्टेबिलिटी नहीं रहती है, और इसीलिए जब कोई वस्तु स्थिर नहीं है तो मैं उसके भाव का या उसके बदलाव का जो है वर्णन कैसे कर सकती हूँ। इसके आगे है, कोयल और भैरव के कलरव, भौरों के कलरव का नायिका पर क्या प्रभाव पड़ता है? कोयल की मीठी कूक और भौरों, जो भौरे की मधुर झंकार होती है, नायिका उसे सुनकर अपने कानों पे क्या हाथ रख लेती है, कानों को बंद कर लेती है, क्योंकि वो अपने उससे जो है उनकी आवाज़ से उसको अपने प्रियतम के, अपने प्रेमी का जो है स्मरण हो आता है। और वियोग दशा में जब वो अपने प्रियतम से अलग होती है तो इसकी वजह से उसे दुख होता है, इसीलिए वो ध्वनियाँ सुनना ही नहीं चाहती है। और इसीलिए जो है उसकी विरह व्यथा, क्यों इन ध्वनियाँ जो है उसकी विरह की वर्ण जो व्यथा है, जो दुखी उसका मन है वो और ज़्यादा दुखी कर देती है। नेक्स्ट है, कातर दृष्टि से चारों तरफ प्रियतम के रुक हाँ अब आगे चलते हैं। कातर दृष्टि से जो है चारों तरफ प्रियतम को ढूंढने की मनोदशा को कवि ने किन शब्दों में व्यक्त किया है? तो इसमें सबसे पहले है, कातर डिठ कर चौखस देर, हेर हेर नयन गरे जल धारा। इसमें कवि बताता है कि नायिका का जो शरीर विरह से जो है हमेशा घटता ही जा रहा है, चारों तरफ वो उसको ढूंढती रहती है लेकिन उसको मिलता नहीं है, और फिर वो जो है उसकी आंखों से क्या अश्रुधारा बहने लगती है। इसके आगे है कि निम्न शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। तत्सम मतलब कि अभी के जो रूप है, तिरपत में तृप्त होता है, ठीक है। क्षण का क्या होता है? क्षण होता है। इसके साथ साथ विदग्ध का क्या होता है? विदग्ध होता है, ठीक है, विदग्ध होता है। इसके साथ निहारन, निहारना, देखना, क्लियर। निहारन का क्या है? निहारना। इसके आगे जो है चलते हैं, प्रीत। प्रीत का क्या होता है? प्रीति होता है, प्रेम होता है, ठीक है। सावन का क्या होता है? सावन। अपजस, अप यस। छिन का तो बता ही दी, छिन का क्या होता है एक तरीके से क्षण। इसके आगे दो और है, तोहार, तोहार का क्या होगा? तुम्हारा, ठीक है। और कार्तिक का कार्तिक होता है। इसके आगे चलते हैं, बस जो है आपके तीन और जो है पद है, निम्नलिखित का आशय स्पष्ट कीजिए। एक सर भवन पिया बिन रे मोहो रहलो न जाए, इसमें क्या है, इस काव्यांश का आशय ये है कि इसमें कवित्री जो है कहना चाहती है कि नायिका जो है वो घर में अकेली है और उसका प्रियतम बाहर चला गया है और इसीलिए जो है वो पूरा घर उसको जो है सूना लगता है, वो अकेले वहाँ नहीं रह पाती है और उसकी सखी भी जो है वहाँ से जो है नायिका अपनी सखी से जो है जानना चाहती है कि भला ऐसा कौन है जो उसका जो दुख है, दारुण दुख, कठोर दुख है एकदम से, उसको जो है जाग जान कर भी जो है उसके प्रियतम तक इस चीज़ को पहुँचा सके, उसकी गंभीरता को समझ सके, उसके जितना दुख है उतना ही जो है उसके प्रियतम तक संदेश में पहुँचा दे। जन्म अवधि हम रूप निहारल नयन तिरपत भेल, सोहो मधुर बोन श्रवण शूल श्रुत पथ सरस नगे। नायिका संयोग काल से भी तृप्त नहीं हो पाती, वह जन्म जन्म से अपने प्रियतम का रूप जो है निहारती चली आ रही है, फिर भी आज तक उसके नेत्र तृप्त नहीं हुए हैं। वह प्रिय के वचन को सुनती है, कानों से जो है सुनती ही चली जाती है, लेकिन फिर भी उसके पहले से बोल जो है सुनने को लग, मिलता नहीं है। रूप एवं वाणी में सर्वथा नवीनता बनी रहती है। यही तृप्ति का, उसके हमेशा अतृप्ति का कारण यही है कि हमेशा वो परिवर्तित होता रहता है, नवा नया होता रहता है। कुसुमत कानन हेर कमल मुख, इसमें क्या है कि पंक्तियों का मतलब है कि नायिका संयोग काल में प्राकृतिक वर्णन बहुत अच्छा लगता था क्योंकि उसका जो है प्रियतम उसके साथ था, लेकिन जब वो वियोग अवस्था में हो जाती है तो यही प्राकृतिक वर्णन, उसकी सुंदरता जो है उसको खाने को दौड़ती है, उसको बहुत बुरी लगती है। क्यों? क्योंकि उसे फिर अपने प्रियतम की वो याद दिलाने लगती है, पुरानी स्मृतियाँ उसके सामने आ जाती हैं। वो कहती है कि जब खिलते हुए फूलों को देखना चाहती थी, अब नहीं देखना चाहती है जब उसका प्रियतम नहीं है। इसीलिए जब उसके सामने खिले हुए फूल सुंदर वन आते हैं तो वो अपनी आंखों को मूंद लेती है, बंद कर लेती है। जब कोकिल कलरव करती है, मधुर का जो है गाने गाते हैं, भौरे गाने गाते हैं, तो वो अपने कानों को क्या एक तरीके से बंद कर लेती है, उस पर हाथ रख लेती है। आज के लिए इतना ही है। इसके लिए जो है पसंद आए तो शेयर करें। Thank you.